jayaprakash narayan यानी जेपी। देश में जब जब इमरजेंसी की चर्चा छिड़ती है तो जेपी का स्मरण स्वतः हो उठता है। जेपी को देश की जनता आदर से लोकनायक कहती है। जेपी ही तो थे वो शख्स जिनकी एक आवाज पर पूरे हिंदुस्तान की जनता ने संपूर्ण क्रांति का नारा बुलंद किया था। जेपी का जन्म ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो को बिहार के सारण जिले के सिताब दियारा ग्राम में हुआ था। जेपी अपने पिता हर्षुल दयाल श्रीवास्तव और माता फूल रानी देवी की चौथी संतान थे। प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा गांव में होने के बाद नौ साल की उम्र में जेपी गांव छोड़कर पटना कॉलेजिएट पढ़ने चले गए। अठारह साल की आयु में उनका विवाह प्रभावती देवी से हो गया। विवाह के बाद भी जेपी ने पढ़ाई जारी रखा, इसलिए प्रभावती कस्तूरबा गांधी के साथ गांधी आश्रम में रहने लगी। उधर जेपी आगे की पढ़ाई के लिए उन्नीस सौ बाईस में अमेरिका चले गए। वहां की पढ़ाई में जेपी को आर्थिक दिक्कतें आने लगी तो उन्होंने वहां रेस्टोरेंट में काम करना शुरू कर दिया, लेकिन अपनी पढ़ाई पूरी की। उन्नीस सौ उनतीस तक जेपी अमेरिका में ही रहे। छात्र जीवन में ही जेपी ने स्वतंत्रता संग्राम में हिस्सा लिया और बिहार विद्यापीठ में शामिल हो गए, जिसकी स्थापना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी। उन्नीस सौ उनतीस में जब वे अमेरिका से लौटे, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम तेजी पर था। उनका संपर्क जवाहरलाल नेहरू से हुआ। वे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का हिस्सा बने। उन्नीस सौ बत्तीस में गांधी, नेहरू और अन्य महत्वपूर्ण कांग्रेसी नेताओं के जेल जाने के बाद उन्होंने भारत में अलग अलग हिस्सों में संग्राम का नेतृत्व किया। अंततः उन्हें भी मद्रास में सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस में गिरफ्तार कर लिया गया और नासिक जेल भेज दिया गया। जेल में उनकी मुलाकात Minoo Masani, Achyut Patwardhan, N C Gore, Ashok Mehta, M H Dantwala, Charles Mascarenhas और सी के नारायण स्वामी जैसे उत्साही कांग्रेसी नेताओं से हुई। जेल में इनके द्वारा की गई चर्चाओं ने कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को जन्म दिया। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी समाजवाद में विश्वास रखती थी। जब कांग्रेस ने उन्नीस सौ चौंतीस में चुनाव में हिस्सा लेने का फैसला किया तो सी एस पी ने इसका विरोध किया। उन्नीस सौ उनतालीस में उन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेज सरकार के खिलाफ लोक आंदोलन का नेतृत्व किया। उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और नौ महीने की कैद की सजा सुनाई गई। उन्नीस सौ बयालीस भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेपी आर्थर जेल से फरार हो गए। उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम के दौरान हथियारों के उपयोग को सही समझा। उन्होंने नेपाल जाकर आजाद दस्ते का गठन किया और उसे प्रशिक्षण दिया। उन्हें एक बार फिर पंजाब में चलती ट्रेन में गिरफ्तार कर लिया गया। उन्नीस सौ पैंतालीस में उन्हें आगरा जेल में स्थानांतरित कर दिया गया। jayaprakash narayan ने आचार्य नरेंद्र देव के साथ मिलकर उन्नीस सौ अड़तालीस में ऑल इंडिया कांग्रेस सोशलिस्ट की स्थापना की। उन्नीस सौ तिरपन में कृषक मजदूर प्रजा पार्टियों के विलय में उन्होंने सक्रिय भूमिका निभाई। भारत के स्वतंत्र होने के बाद उन्होंने प्रजा सोशलिस्ट पार्टी से इस्तीफा दे दिया और चुनावी राजनीति से अलग होकर भूमि सुधार के लिए विनोबा भावे के भूदान आंदोलन से जुड़ गए। उन्नीस सौ साठ के दशक के अंतिम भाग में वह राजनीति में पुनः सक्रिय हुए। जेपी इंदिरा गांधी की प्रशासनिक नीतियों के विरुद्ध थे। गिरते स्वास्थ्य के बावजूद उन्होंने बिहार में सरकारी भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन किया।
जयप्रकाश जी ने उन्नीस सौ चौहत्तर में भारतीय राजनीतिक परिदृश्य में एक कटु आलोचक की भूमिका निभाई। उनकी निगाह में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की सरकार एक भ्रष्ट और अलोकतांत्रिक सरकार थी। उन्नीस सौ पचहत्तर में निचली अदालत में श्रीमती गांधी पर चुनावों में भ्रष्टाचार का आरोप साबित हो गया और जेपी ने उनके इस्तीफे की मांग कर दी। इसके बदले में इंदिरा गांधी ने राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी और जेपी तथा अन्य विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। जेल में जेपी की तबीयत और खराब होने लगी। सात महीने बाद उनको मुक्त कर दिया गया और इसी के साथ आठ अक्टूबर उन्नीस सौ उन्यासी को राजनीति का यह तपस्वी चिरनिद्रा में सो गया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल रूबरू बिहार को सब्सक्राइब करें और बिहार के निष्पक्ष एवं ताज़ा खबरों के लिए हमारे वेबसाइट Bihari डॉट न्यूज़ को विजिट करें। शुक्रिया।